हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है ICC Campus के इस यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग टाइम एंड वर्क, समय तथा कार्य का पार्ट थ्री सेशन पढ़ने जा रहे हैं। पार्ट वन और पार्ट टू हम पढ़ चुके हैं। यदि आप लोग पार्ट वन और फिर पार्ट टू नहीं देखे तो ऊपर आई बटन दिख रहा है, हम Playlist का लिंक दे देते, आप उस पर क्लिक करके पहले पार्ट वन फिर पार्ट टू देख ले, फिर पार्ट थर्ड देखना स्टार्ट करें। किसी भी चैप्टर को एक सीक्वेंस से पढ़ेंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है। या तो हम लिंक को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देते हैं, आप वहां से देख लेंगे, ठीक है। देखिए अभी कौन कौन सा पेपर होने वाला है, एक सीजीएल का पेपर होने वाला है, सीएचएसएल का पेपर होने वाला है, ग्रुप डी का पेपर होने वाला है, या और भी कोई एग्जाम्स होने वाला होगा। तो उसमें जो भी मैथ्स आता है आप हमसे पढ़ने के बाद उसका प्रीवियस ईयर लगाएंगे ताकि आपको और कॉन्फिडेंस बढ़ सके, ठीक है। तो आप हेडिंग लगा दें question based on alternate day, बारी बारी पर आधारित प्रश्न। आज हम तीसरा टाइप पढ़ने वाले हैं, बारी बारी पर। अल्टरनेट मतलब क्या होता है, एक दिन छोड़कर एक दिन, बारी बारी पर आधारित प्रश्न, ठीक है। तो चलिए हम एग्जाम्पल नंबर थर्टीन से स्टार्ट लेते हैं। स्टार्ट नंबर थर्टीन है, A can complete a work in ten days and B in twenty days. A किसी काम को दस दिनों में कर सकता है और बी उसी काम को बीस दिनों में कर सकता है, ठीक है। A start doing this work, ध्यान रखेंगे इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि A start doing this work, A काम को स्टार्ट करता है। अगर क्वेश्चन में एग्जामिनर बी काम को स्टार्ट करना दे दे तो आप बी से सॉल्यूशन करेंगे, लेकिन इस क्वेश्चन में कह रहा है A start doing this work, A काम को शुरू करता है, ठीक है, and they are working alternate, और बारी बारी से काम करता है। तो in how many days the work will be complete, तो कार्य कितने दिनों में पूरा हो जाएगा। जैसे मान लीजिए कि हम और आप दोनों मिलकर के ये बोर्ड बनाना स्टार्ट करें, ठीक है, लेकिन शर्त ये है कि इस बोर्ड को बनाना है तो पहला दिन हम इस बोर्ड को बनाना स्टार्ट करेंगे, फिर दूसरा दिन कौन आएगा, आप आएंगे, फिर तीसरा दिन कौन आएगा, हम आएंगे, फिर चौथा दिन कौन आएगा, आप आएंगे। तो ऐसे ही अल्टरनेट में वर्क काम चलेगा, ठीक है, अल्टरनेट। और कब तक ऐसा चलता रहेगा, जब तक ये बोर्ड कंप्लीट बन ना जाए, ठीक है। तो चलिए एग्जाम्पल नंबर थर्टीन से सॉल्यूशन करना स्टार्ट करते हैं। एग्जाम्पल नंबर थर्टीन में है, ए किसी काम को टेन डेज यानी दस दिन में पूरा कर सकता है, B in twenty days, B उस काम को ट्वेंटी डेज यानी बीस दिन में, ठीक है। जैसा हम पार्ट वन पार्ट टू में पढ़ चुके हैं, पहला काम आपको करना है एक नंबर ऐसा लेना है जो दस और बीस से पूरा पूरा भाग लग जाए, ठीक है। तो वो उसका एलसीएम होगा, एलसीएम ले लेंगे। एलसीएम कितना होगा, बीस। ये एलसीएम क्या कहलाता है, टोटल वर्क कहलाता है, कुल कार्य कहलाता है, ठीक है। अब ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी कितना होगा, वन, ट्वेंटी अपॉन टेन कितना होगा, टू, ओके। अगर हम आपसे पूछे ए एक दिन में कितना यूनिट काम करेगा, तो ए एक दिन में दो यूनिट काम करेगा, बी एक दिन में कितना यूनिट काम करेगा, एक यूनिट काम करेगा, और टोटल यूनिट कितना काम हमें करना है, ट्वेंटी यूनिट, ठीक है।
चलिए आप क्वेश्चंस का अगला लाइन कह रहा है A start doing this work, A काम को स्टार्ट करता है, ठीक है, और दे आर वर्किंग अल्टरनेट, बारी बारी से काम करता है, ठीक है। तो देखिए इस क्वेश्चंस को हम बिना लाइन लिए भी सॉल्यूशन कर सकते हैं, डायरेक्ट एक लाइन में, लेकिन फिलहाल अभी शुरुआत का टाइम है तो हम लाइन लेकर के समझाते हैं, और जब एग्जाम हॉल में आप सॉल्यूशन करेंगे तो उस लाइन को स्किप कर देंगे, ठीक है। फिलहाल अभी आप समझिए, हम एक लाइन ले लेते हैं आपके समझने के लिए, ठीक है। और क्वेश्चन में कह रहा है A start doing this work, A car को स्टार्ट करता है, ठीक है। तो मान लीजिए पहला दिन कौन करा, ए आया किया, फिर अगला दिन कौन आएगा? अल्टरनेट में, अगला एक दिन कौन करेगा, बी काम करेगा, फिर अगला दिन कौन आएगा, एक दिन के लिए ए काम करेगा, फिर कौन आएगा, बी आएगा। ऐसा कब तक होता रहेगा, जब तक 20 यूनिट काम कंप्लीट ना हो जाए, 20 यूनिट जब तक काम कंप्लीट ना हो जाए, ठीक है। अब मुझे बताइए, ए अगर पहला दिन आएगा, ए अगर पहला दिन आएगा तो कितना यूनिट काम कर देगा, दो यूनिट, ठीक है। बी अगला दिन आएगा तो कितना यूनिट काम कर देगा, एक यूनिट, ओके। फिर ए आएगा तो कितना यूनिट काम करेगा, दो यूनिट, फिर बी आएगा तो एक यूनिट। देखिए कार्य जहां से रिपीटेशन होना स्टार्ट हो जाए, रिपीटेशन मतलब क्या, एक जैसा चीज। देखिए ए और बी, फिर यहीं ए और फिर बी, रिपीट स्टार्ट हो गया तो वहां पे रुक जाएंगे जहां से रिपीटेशन स्टार्ट होगा, ठीक है। अब देखिए एक और एक कितना दिन हुआ, दो दिन, और दो और एक कितना यूनिट हुआ, तीन यूनिट। अगर हम आपसे पूछे दो दिन में कितना यूनिट काम हुआ, दो दिन में, टू डेज में कितना यूनिट काम हुआ, थ्री यूनिट काम हुआ, ओके। दो दिन में तीन यूनिट काम हुआ। तो अब आपको बताना है हमें काम कितना करना है, टोटल 20 यूनिट, 20 यूनिट काम करना है। तो अब एक बात मुझे बताइए, इस तीन में कितना से गुना कर दे एटलीस्ट जो 20 आ जाए, या तो 20 से कम हो लेकिन 20 20 से ज्यादा नहीं होना चाहिए, या तो एकदम 20 आ जाए एग्जैक्ट, या तो 20 से हल्का कम हो लेकिन 20 से ज्यादा नहीं होना चाहिए। कितना से गुना कर दे, सिक्स से मल्टीप्लाई कर दे, तो सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये होगा 18, 18 यूनिट, ओके, 18 हो जाएगा। तो मैथ्स के हिसाब से अगर हम राइट साइड सिक्स से गुना किए हैं तो लेफ्ट साइड बायां साइड भी छह से गुना करना होगा, तो बायां साइड भी छह से गुना करते हैं तो कितना होगा, 12 डेज, ओके। अब मुझे ये बताइए कि अभी कितना यूनिट काम हुआ है, 18 यूनिट, हमें काम करना कितना है, 20 यूनिट, तो कितना काम और बचा है, दो यूनिट और रिमेनिंग बच रहा है, दो यूनिट और करना है। अब मुझे बताइए कि अब कौन आएगा, एक बात मुझे बताइए, ए आया, बी आया, फिर ए आया, फिर बी आया। अगर हम एक साथ ए बी को ले रहे हैं तो एक साथ छह मल्टीपल लिए होंगे, A B A B A B, तो समाप्त कहां पे किया होगा, बी, बी पे समाप्त किया होगा, तो फिर ए, ए आएगा, तो ए आएगा और एक दिन काम करेगा, ए एक दिन में कितना यूनिट काम करेगा, एक बात मुझे बताइए। दो यूनिट, तो दो यूनिट, तो टोटल काम कितना यूनिट हो गया जल्दी बताएँ। ट्वेंटी यूनिट, बीस यूनिट। कितना दिन में काम हुआ? ट्वेल्व वन थर्टीन डेज। तो इसका आंसर कितना होगा? इस क्वेश्चन का आंसर होगा तेरह दिन। आया समझ में? देखिए एक चीज ध्यान रखेंगे, इस लाइन का कोई आवश्यकता नहीं। कैसे? आप अपने माइंड में सेट कीजिएगा, ए एक दिन में दो यूनिट काम करता है, बी ए अगले दिन आएगा एक यूनिट काम करेगा, रिपीटेशन तीसरा दिन से स्टार्ट होगा, तो दो दिन में कितना यूनिट होगा? तीन यूनिट। तो दो दिन में तीन यूनिट, तो तीन में कितना से गुना करेंगे तो बीस आ जाएगा, छह से तो अठारह हो गया, इधर गुना करेंगे तो बारह हो गया। फिर अगला कौन आएगा? ए आएगा, ए आएगा तो एक दिन में कितना यूनिट काम करेगा? दो यूनिट, तो अठारह और दो हो जाएगा बीस, और इधर हो गया बारह एक तेरह, तेरह दिन में काम कंप्लीट होएगा। तो ऐसा आप कब माइंड से सोच पाएंगे? सब सोच पाएंगे जब आपका माइंड डेवलप होगा। डेवलप कब होगा? जब एक एक एग्जांपल्स को आप पांच बार, अ, रफ कॉपी पे प्रैक्टिस करेंगे। तो कोशिश करें, प्रैक्टिस करें, और इस लाइन को एग्जाम हॉल में आप स्किप भी कर सकते हैं, ठीक है। कोई जरूरत नहीं है इतना बनाने का, क्योंकि टाइम कम होता है वहां पे, इसको बनाने की कोई आवश्यकता नहीं, लेकिन प्रैक्टिस करेंगे तो इसको जरूर बनाएं आप, ठीक है। तो चलिए एग्जाम्पल नंबर, अ, फोर्टीन की ओर चलते हैं। चलिए अब हम एग्जाम्पल नंबर फोर्टी, फोर्टीन के सॉल्यूशन करते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल फोर्टीन है, A can complete a work in twenty days, B in twenty five days. A किसी काम को बीस दिनों में पूरा कर सकता है और बी उसी काम को पच्चीस दिनों में पूरा कर सकता है, ठीक है। ये लाइन समझ में आया? A start doing this work, A car को स्टार्ट करता है and they are working alternate, और ये एक बारी बारी से काम करता है। Then how many days the work will complete, तो कार कितने दिनों में पूरा होगा, ठीक है। आपको इस Video को यहां पे पॉज करें और खुद से सॉल्यूशन करें, और खुद से सॉल्यूशन आ जाए तो फिर आप इस Video को कंटिन्यू देखें, ठीक है। क्योंकि प्रैक्टिस आपको करना जरूरी है, क्योंकि एग्जाम हॉल में हम तो आपके साथ रहेंगे नहीं, एग्जाम हॉल में आपका ब्रेन आपके साथ रहेगा, तो इसलिए ध्यान रखें अपने ब्रेन को शार्प बनाएं, थोड़ा सा, अ, खुद से सॉल्यूशन करना स्टार्ट करें। एक बार ट्राई जरूर करें, गलती ही सही लेकिन ट्राई प्रयास जरूर करेंगे, क्योंकि प्रयास के बिना हम आपको कुछ नहीं समझा सकते हैं, ठीक है। तो एक बार प्रयास करेंगे। तो चलिए हम सॉल्यूशन, उम्मीद है आप पॉज किए होंगे और सॉल्यूशन किए होंगे, ठीक है। तो चलिए हम एग्जाम्पल नंबर फोर्टीन को सॉल्यूशन करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर फोर्टीन में, एग्जाम्पल नंबर फोर्टीन में है कि A can complete a work in twenty days, A किसी काम को बीस दिनों में पूरा कर सकता है, B in twenty five days, B किसी काम को पच्चीस दिनों में पूरा कर सकता है, ओके, बी पच्चीस दिनों में पूरा कर सकता है। अब पहला काम क्या करना है? पहला काम आपको करना है एलसीएम लेना है। चलिए एक एलसीएम ले लेते हैं, इसका एलसीएम कितना होगा जल्दी बताइए, इसका एलसीएम कितना होगा?
हंड्रेड होगा, हंड्रेड होगा। ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है टोटल वर्क। ये क्या कहलाता है? टोटल वर्क, यानी कुल कार्य, टी डब्ल्यू, टोटल वर्क। अब हमको इफिशियंसी निकालना, एक दिन का क्षमता सबका निकालना, तो हंड्रेड अपॉन ट्वेंटी फाइव कितना? फोर, हंड्रेड अपॉन ट्वेंटी कितना? फाइव। अगर हम आपसे पूछे ए एक दिन में कितना यूनिट काम करेगा? फाइव यूनिट। बी एक दिन में कितना यूनिट काम करेगा? फोर यूनिट। ओके, अब मुझे बताइए कि ए पहला दिन आएगा फाइव यूनिट कर लेगा, बी अगले दिन आएगा फोर यूनिट कर लेगा, टोटल दो दिन में कितना यूनिट हुआ? नाइन डेज में। तीसरा दिन से रिपीटेशन स्टार्ट होगा तो दो दिन में नाइन यूनिट रिजल्ट आ गया। यस या नो? दो दिन में नाइन यूनिट हुआ। अब नौ में कितना से मल्टीप्लाई करें कि वन हंड्रेड के आसपास हो जाए, एकदम पास हो जाए, लेकिन आगे नहीं बढ़ना है। ग्यारह से गुना करेंगे तो निन्यानवे होगा कि नहीं होगा? ग्यारह से गुना करेंगे निन्यानवे, और लेफ्ट साइड भी आप ग्यारह से गुना करेंगे। चलिए हम एक लाइन ले लेते हैं, आपको शुरुआत का समय है तो हम डायरेक्ट तो बताएंगे नहीं आपको, डायरेक्ट बताएंगे तो हो सकता है कंफ्यूजन रहे आपको। तो देखिएगा क्वेश्चन में है A start doing this work, A काम स्टार्ट करता है। एक चीज ध्यान रखेंगे, अगर एग्जामिनर बी स्टार्ट करवाए तो आपको शुरू में बी करना है। एक बार क्या करेंगे, इस क्वेश्चन को जब हम बता देंगे तो एक बार बी को भी बी से भी खुद से सॉल्यूशन करेंगे, अगर बी स्टार्ट करे तब क्या होगा। चलिए क्वेश्चन में कह रहा है ए स्टार्ट डूइंग, इसका मतलब पहला दिन आएगा ए आएगा, फिर अगला दिन आएगा बी आएगा, फिर अगले दिन कौन आएगा? ए आएगा, ए आएगा। ऐसा कब तक होता रहेगा? ऐसा तब तक होता रहेगा जब तक ये काम कंप्लीट ना हो जाए। रिपीटेशन कहां से स्टार्ट हो जाएगा? दूसरा दिन से रिपीटेशन स्टार्ट हो जाएगा। तो रुक जाएं आप। अब मुझे बता ए एक पहला दिन आएगा तो कितना यूनिट काम करेगा, जल्दी बता। ए पहला दिन आएगा तो कितना यूनिट काम करेगा? Five unit. बी अगला दिन आएगा तो कितना यूनिट काम करेगा? फोर दिन। तो कितना दिन में कितना यूनिट कंप्लीट? दो दिन में कितना यूनिट कंप्लीट हुआ? Nine unit. ओके, यस या नो, जल्दी बताएं, क्लियर है? आ, दो दिन में नाइन यूनिट काम करेगा। चलिए तो अब यहां ध्यान दीजिएगा, टू डेज में नाइन यूनिट कंप्लीट हुआ है, टू डेज में नाइन यूनिट, नाइन यूनिट। अब मुझे बताइए नौ में इतना से गुना करें कि हंड्रेड आ जाए, क्योंकि हंड्रेड टोटल वर्क है, हंड्रेड आ जाए या हंड्रेड से हल्का कम हो, लेकिन ज्यादा नहीं होना चाहिए, हल्का कम होना चाहिए, ज्यादा कम भी नहीं होना चाहिए। नौ से कितना से गुना कर दें? ग्यारह से, ग्यारह से मल्टीप्लाई करें कितना होगा? निन्यानवे यूनिट। और मैथ्स के हिसाब से दायां साइड जितना से गुना करते हैं राइट साइड, उतना ही से मैथ्स के अनुसार लेफ्ट साइड भी गुना करते हैं। चलिए लेफ्ट साइड भी गुना कर दे ग्यारह से, यस या नो, कितना होगा? बाईस दिन। ओके, कितना यूनिट कंप्लीट? निन्यानवे। हमको करना कितना है? हंड्रेड। अब मुझे बताइए अब कौन आएगा? देखिए ए बी का हम जोड़ा लिए तो A B A B A B A B ग्यारह बार आया होगा, तो बी पे लास्ट हुआ होगा, बी पे लास्ट हुआ होगा तो अब कौन आएगा? ए आएगा, ए आएगा ए एक दिन में कितना यूनिट काम करता है? पांच यूनिट। ए एक दिन में आएगा तो पांच यूनिट तो 104 यूनिट हो जाएगा, फिर तो ज्यादा हो जाएगा। तब आप क्या करें? कोई बात नहीं, आप थोड़ा सा ध्यान दें। यहां पे ए अगर आएगा तो ए एक दिन में कितना यूनिट काम करता है? फाइव यूनिट काम करता है वन डेज में, एक दिन में। तो एक दिन में तो वन यूनिट कितना दिन में काम करेगा? वन बाई फाइव डेज। इसको डायरेक्ट भी निकाला जा सकता है, ओके, डायरेक्ट भी निकाला जा सकता है। पांच यूनिट एक दिन में तो एक यूनिट कितना? एक बटा फाइव, वन बाई फाइव डेज में। तो अब मुझे बताइए ए आएगा कितना दिन काम करेगा? वन बाई फाइव डेज काम करेगा, क्योंकि हमें एक ही यूनिट तो जरूरत है, एक ही यूनिट जरूरत है, तो एक यूनिट होगा। तो आप मुझे बताइए कितना यूनिट हो गया? हंड्रेड यूनिट कंप्लीट हो गया। कितना दिन लगा है? बाईस, वन बाई फाइव डेज, बाईस पूर्णांक एक बटा पांच दिन। ठीक है, उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आया होगा। ये लाइन आप लिख भी सकते हैं, नहीं भी लिख सकते, बाद में आप चाहें तो स्किप कर दें, क्योंकि इतना लाइन तो आपको समझाने के लिए हम लिखे, ये लाइन स्किप कर सकते हैं आप, इसका कोई ज्यादा जरूरत नहीं है। आया समझ? इस लाइन को आप एग्जाम हॉल में या प्रैक्टिस के दौरान एलिमिनेट भी कर सकते हैं, हटा भी सकते हैं। ठीक है, और इस लाइन को डायरेक्ट कैसे लिखेंगे? पांच यूनिट एक दिन में करता है तो एक, एक यूनिट कितना दिन करेगा? वन बाई फाइव डेज में। तो समझने के लिए ठीक है, तो आंसर होगा बाईस पूर्णांक एक बटा पांच दिन में। हाँ, इस क्वेश्चन को अब क्या करेंगे, अब आप ये सोचे कि अगर ए स्टार्ट किया है तो आंसर ये आया। अगर आप मुझे ये बताइए कि अगर बी स्टार्ट करेगा तो बी आगे आ जाएगा, तो ए कहाँ होगा? यहाँ होगा। तो दो दिन में कितना यूनिट होगा? नौ यूनिट होगा। तो आप मुझे बताइएगा कि अगर बी स्टार्ट करेगा तो आंसर क्या होगा। आइएगा आंसर कमेंट कीजिएगा। एग्जाम्पल नंबर 14 का दूसरा सेकेंड आंसर आप मुझे कमेंट कीजिएगा। ठीक है, चलिए एग्जाम्पल नंबर 15 की ओर चलते हैं। चलिए हम एग्जाम्पल नंबर 15 की ओर आते हैं। आप मुझे बताएं कि Video कैसा लग रहा है आपको पढ़ने में, अच्छा लग रहा है या नहीं? यस या नो? बस आप कंटिन्यू पढ़ते जाएं, नोट्स बनाते जाएं, आप फील करेंगे कि आप मैथ्स में बहुत अच्छे हो गए हैं। ठीक है, बस नोट्स को आप कंटिन्यू बनाते हैं और जितना क्वेश्चन सब दे रहे हैं एक सॉल्यूशन करने के लिए, सॉल्यूशन करके आप कमेंट जरूर किया करें। ठीक है, फिर हम बुक भी बताएंगे आपको प्रैक्टिस करने के लिए, कौन से बुक से प्रैक्टिस करें, क्या करें नहीं करें, वो सब बताएंगे। फिलहाल अभी आप डे बाय डे पढ़ते रहे, हर एक दिन पढ़ते रहें और नोट्स बनाते रहें और अच्छे से पढ़ते रहें। ठीक है, और Video कैसा लगता है आप मुझे कमेंट जरूर करें, ताकि हमें पता चलेगा कि हमारा प्रयास आपको कैसा महसूस हो रहा है, कैसा लग रहा है, अच्छा लग रहा है या नहीं लग रहा है। ठीक है, तो एग्जाम्पल 15 स्टार्ट करें। एग्जाम्पल 15 चलिए दे स्टार्ट करते हैं। एग्जाम्पल 15 में है क्या, A B and C can do a piece of work in 30, 20 and 10 days. देखिए तीन व्यक्ति है, ए बी सी, कितना व्यक्ति है? तीन व्यक्ति, ए बी सी। ए 30 दिन में काम कर सकता है, बी अकेला 20 दिन में और सी टेन डेज, दस दिन में, ठीक है। अगला लाइन का A is assisted by B on one day and C on next day. मतलब मान लीजिए कि हम हैं, एक आप हैं और एक और व्यक्ति है, तो हम मान लीजिए ये बोर्ड बनाना है, ठीक है, ये बोर्ड बनाना है, तो हम तो इस बोर्ड को बनाने में डेली काम करेंगे, डेली बनाएंगे, ठीक है, जब तक बोर्ड नहीं बन जाए। लेकिन आप मेरे साथ पहला दिन काम करेंगे और जो दूसरा व्यक्ति है ना वो, वो मेरे साथ अगला दिन काम करेगा। फिर आ, जैसे मतलब पहला दिन हम काम करेंगे और आप मेरे साथ काम करेंगे, ठीक है, फिर अगला दिन आ, हम काम करेंगे और कोई दूसरा व्यक्ति हमारे साथ काम करेगा, फिर अगला दिन एक काम हम करेंगे, फिर आप करेंगे मेरे साथ हेल्प करेंगे, और फिर अगला दिन कोई और करेगा। इसका मतलब ये हुआ कि हम तो प्रत्येक दिन काम करेंगे, एवरी डेज, प्रत्येक दिन, लेकिन बी पहला दिन हेल्प करेगा ए का और अगला दिन सी, फिर ऐसा अगला दिन बी, फिर अगला दिन सी, ऐसा कब तक होता रहेगा? जब तक काम कंप्लीट ना हो जाए, ठीक है। तो चलिए हम सॉल्यूशन करते हैं। Example number fifteen, example number fifteen, उदाहरण पंद्रह। एग्जाम्पल नंबर पंद्रह में है ए किसी काम को तीस दिन, B in twenty days, B in बीस दिन, ठीक है, और सी इन टेन डेज, सी दस दिन, ठीक है। ये क्वेश्चन में गिवन है। पहला काम करें, क्या करेंगे जल्दी बताएं। पहला काम क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे, एलसीएम ले ले। एलसीएम कितना होगा जल्दी बताएं। एलसीएम हो जाएगा सिक्सटी। ये क्या कहलाएगा, total work. Okay, sixty upon ten कितना होगा, सिक्स, सिक्सटी अपॉन ट्वेंटी कितना होगा, थ्री, सिक्सटी अपॉन थर्टी कितना होगा, टू। अगर हम आपसे पूछे ए एक दिन में कितना यूनिट काम कर सकता है, ए एक दिन में दो यूनिट, बी एक दिन में तीन यूनिट और सी एक दिन में छह यूनिट। यह है इफिशियंसी, क्षमता, ए का, बी का, सी का। ओके, अब क्वेश्चंस में कह रहा है क्या कि ए तो प्रत्येक दिन काम करेगा और बी अगले दिन, बी पह, आ, उसके साथ पहला दिन और सी अगले दिन। देखिए अगर हम एग्जाम हॉल में होंगे तो हम ये लाइन बनाने का कोई आवश्यकता नहीं, उतना टाइम बर्बाद नहीं करेंगे क्योंकि वहां टाइम कम होता है। अब मुझे ये बताइए रिपीटेशन कितना दिन बाद स्टार्ट हो जाएगा, दो दिन बाद या तीन दिन बाद, जल्दी बताइए कितना दिन बाद? दो दिन बाद रिपीटेशन स्टार्ट होगा। क्यों? क्योंकि ए तो हर एक दिन काम कर रहा है और पहला दिन बी मदद कर रहा है, दूसरा दिन सी, फिर बी आ जाएगा, यानी दो दिन बाद ही रिपीटेशन स्टार्ट हो जाएगा। तीन व्यक्ति जरूर है लेकिन रिपीटेशन दो दिन बाद स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो दो दिन में कितना यूनिट काम होगा, ए के साथ पहला दिन पांच यूनिट, फिर अगला दिन आठ यूनिट, पांच और आठ कितना, तेरह यूनिट, यानी दो दिन में तेरह यूनिट। फिर तेरह से गुना करेंगे कितना, चार बार बावन हो जाएगा। चलिए हम लाइन डायग्राम लेकर के आपको समझा देते हैं ना, तो ऐसे आपको अनुभव अगर नहीं होगा तो दिक्कत हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन में कह रहा है क्या, ए तो हर एक दिन काम करेगा, यानी पहला दिन भी ए आएगा, अगला दिन भी ए आएगा, अगला दिन भी ए आएगा, आएगा। लेकिन पहला दिन ए के साथ आएगा बी, अगला दिन ए के साथ आएगा सी, फिर आएगा बी, फिर अगले आएगा सी। ऐसा कब तक होता रहेगा? ऐसा कब तक होता रहेगा? जब तक 60 यूनिट काम कंप्लीट ना हो जाए। अगर हम आपसे पूछे रिपीटेशन कितना दिन में स्टार्ट होगा, रिपीटेशन मतलब एक जैसा काम दोहरा जाए दोबारा, ठीक है। ए के साथ बी आएगा तो कितना यूनिट काम करेगा? 5 यूनिट। ए के साथ सी आएगा तो कितना? 2 और 2 एंड 6 कितना? 8। कितना दिन काम हुआ? 2 दिन। रिपीटेशन स्टार्ट हो कितना? 13 यूनिट। क्या यहां तक समझ में आया? यस या नो? बोलते रहे, ठीक है। तो चलिए अब यहां ध्यान दीजिएगा। अब मुझे बताएं दो दिन में, दो दिन में कितना यूनिट काम हो रहा है? 13 यूनिट, 13 यूनिट। अब 13 में कितना से गुना करते हैं, या 60 आ जाए या हल्का 60 से कम आए, ज्यादा नहीं आना चाहिए। 4 से, 4 से गुना कर दें, 52 यूनिट। देखिए मैथ्स के हिसाब से राइट साइड जितना से गुना किए लेफ्ट साइड भी उतना ही से गुना कीजिए, 4 भी उतना ही से गुना कीजिए, कितना होगा? 8 डेज। ओके, अब मुझे बताइए अभी 52 यूनिट ही काम हुआ है, काम होना कितना है? काम होना है 60 यूनिट, कितना बच गया? 8 यूनिट बच गया है, 8 यूनिट बच गया। अब 8 यूनिट करेगा कौन? अब कौन आएगा? ए के साथ बी आएगा या सी आएगा? देखिए ए बी ए सी ऐसा रिपीट हुआ है 4 बार, तो यानी सी पे खत्म हुआ होगा, यस या नो? तो अब जो आएगा ए के साथ बी आएगा, तो बी कितना यूनिट काम कर लेगा? 5 यूनिट। तो ए के साथ कौन आएगा? ए के साथ आएगा, ए के साथ आएगा बी, और बी आएगा एक दिन काम करेगा, एक दिन में कितना यूनिट काम करेगा जल्दी बताइए? आ, 5 यूनिट। तो कितना हो गया? 52 और 5 कितना हो गया? 52 एंड 5, 57, 57। अभी भी कितना यूनिट बचा हुआ है? 3 यूनिट बचा हुआ है। कितना यूनिट बचा हुआ है? 3 यूनिट बचा हुआ है। अब मुझे बताइए ए के साथ कौन आएगा? ए के साथ कौन आएगा? सी आएगा। लेकिन सी एक दिन में कितना यूनिट काम करता है? 8 यूनिट। हमको जरूरत कितना यूनिट का है? जरूरत कितने यूनिट का? 3 यूनिट का। 57 तो हो चुका है, 3 ही यूनिट रिमेनिंग है, लेकिन 8 यूनिट काम करेगा। अब यहां से क्या करेंगे? यहां तो फंस जाएंगे आप, तो यहां से ध्यान दीजिएगा। इस लाइन को डायरेक्ट भी लिख सकते हैं आप, ये हम आपके समझाने के लिए वहां नोट लिख दे रहे हैं। ए के साथ सी आएगा, ठीक है, और 8 यूनिट सी करता है एक दिन में, एक दिन में। तो एक यूनिट कितना में करेगा? एक यूनिट करेगा 1/8 डेज में। तो 3 यूनिट कितना में करेगा? 3/8 डेज। देखिए इसको डायरेक्ट लिखना सीखिए, इतना लिखने की आवश्यकता नहीं, ये लाइन बेकार है, इसको डायरेक्ट लिखना सीखिए। पहले तो हम ये लिख देते हैं कि ए आएगा 5 यूनिट करेगा, फिर, अ, कितना आएगा? 3/8 डेज आएगा, 3/8 डेज आएगा।
Three by eight, sorry eight होगा ना, eight days, three by eight days आएगा। और कितना यूनिट काम करेगा? Three unit. ओके, देखिए इसको डायरेक्ट लिखना सीखिए, जितना यूनिट आपको ज़रूरत है उसको ऊपर रखिए, ठीक है, और जितना यूनिट वो करता है एक दिन में उसको नीचे रखिए। जितना जरूरत है उसको ऊपर, जितना करता है उतना नीचे रखना है। थ्री बाय एट डेज हो जाएगा। डायरेक्ट लिखने का, इतना लिखने का कोई आवश्यकता नहीं। अब मुझे बताएँ 52 एंड 55 कितना, 57 और प्लस 3 कितना, 60, यानी 60 यूनिट हमारा डन। 60 यूनिट ही ना काम करना है, हमारा काम कितना है, 60 यूनिट, 60 unit done, 60 unit, eight one nine, nine three by eight days. Okay, answer कितना होगा, नौ पूर्णांक थ्री बाय एट डेज में काम कंप्लीट हो जाएगा। ये रहा आपका आंसर। देखिए एग्जाम हॉल में क्या करेंगे, इतना काम नहीं करेंगे, ये और ये लाइन बेकार है, ये हम आपके समझने के लिए लिख दिए, बस यहां से डायरेक्ट लिखेंगे और कुछ बातें आप प्रैक्टिस करेंगे, जब अनुभव हो जाएगा आपको अच्छा, तो आपको लिखने की आवश्यकता नहीं होगी, आप माइंड के अंदर ही सोल सोच करके डायरेक्ट आंसर लिख देंगे। लेकिन शुरुआत में जब फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं तो एक एक लाइन लिख करके प्रैक्टिस करें, ठीक है, अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे, अच्छा सॉल्यूशन सही से करने में हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए एग्जाम्पल नंबर 16 की ओर चलते हैं। चलिए अब हम एग्जाम्पल नंबर 16 की ओर आते हैं। एग्जाम्पल नंबर 16 में ए कॉमा बी सी एक कार्य को क्रमशः 20 दिन, 30 दिन तथा 60 दिन में समाप्त कर सकता है, ठीक है। यदि ए लगातार कार्य करे तो हर तीसरा दिन बी और सी भी ए के साथ मिलकर कार्य करे तो कार्य कितने दिन में समाप्त होगा। आ, Video को पॉज करें और खुद से सॉल्यूशन करें। सॉल्यूशन जब आ जाए एक बार ट्राई जरूर करें, क्वेश्चन अच्छा है, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, तो आप ट्राई करें और फिर सॉल्यूशन करने की, सॉल्यूशन जब आ जाए तो फिर कंटिन्यू करें, ठीक है। तो उम्मीद है आप पॉज किए होंगे। तो चलिए एग्जाम्पल नंबर 16 को सॉल्व करते हैं। एग्जाम्पल नंबर 16 में है, तीन व्यक्ति है, ए है किसी काम को 20 दिन में, बी 30 दिन में, सी 60 दिन में, ओके। फिर अब इसका क्या करें आप, एलसीएम ले लें, ये कितना होगा 60, ये कहलाएगा टोटल वर्क। अब हम वन डे वर्क निकालेंगे, इफिशियंसी क्षमता 60 अपॉन 60 1, 60 अपॉन 30 2, 60 अपॉन 20 3, ओके। तो ए एक दिन में कितना यूनिट काम करेगा, ए एक दिन में 3 यूनिट, बी एक दिन में कितना यूनिट काम करेगा 2 यूनिट, और सी एक दिन में कितना यूनिट काम करेगा 1 यूनिट, ठीक है। क्वेश्चन में कह रहा है यदि ए लगातार काम करे और हर तीसरा दिन बी और सी मदद करे, हर तीसरा दिन, दूसरा दिन है, हर तीसरा दिन, तो चलिए पहले हम एक रिपीटेशन कितना दिन बाद स्टार्ट होगा? तीन दिन बाद। तो एक हम लाइन ले लेते हैं, इसके बिना भी सॉल्यूशन हो सकता है, लेकिन हम लाइन लेकर के आपको समझा देते हैं, ठीक है। पहला दिन ए आएगा, फिर अगले दिन ए अकेला आएगा क्योंकि हर तीसरा, फिर अगला दिन जो होगा वो ए तो आएगा, ए के साथ कौन रहेगा? बी भी रहेगा और सी भी रहेगा। फिर अगला दिन कौन आएगा? ए आएगा, फिर अगला दिन ए आएगा, फिर अगला दिन ए के साथ बी, हर एक तीसरा दिन। ऐसा कब तक होता जाएगा? जब तक 60 यूनिट कंप्लीट नहीं होगा। रिपीटेशन कब से स्टार्ट हो जाएगा? तीन दिन बाद रिपीटेशन स्टार्ट हो जाएगा। तो यहां रुक जाएंगे, ठीक है। अगर आप मुझे ये बताएं, ए अगर पहला दिन आएगा तो कितना यूनिट काम करेगा? तीन यूनिट। ए अगला दिन आएगा फिर से तीन यूनिट, और ए बी सी तीसरा दिन आएगा तो ए बी सी तीन और दो पांच और एक छह, ठीक है। टोटल कितना दिन हुआ? One one one, three days. कितना यूनिट हुआ? Twelve unit. ओके, अब मुझे बताइए, तीन दिन में कितना यूनिट हो गया? बारह यूनिट, ठीक है। तो कितना से गुना करें कि साठ हो जाएगा, क्योंकि टोटल साठ वर्क करना है, कितना से गुना करें? पांच से गुना करना होगा। तो चलिए पांच से गुना करें तो कितना हो जाएगा? सिक्सटी यूनिट। और मैथ के हिसाब से राइट साइड पांच से गुना किए तो लेफ्ट साइड भी कितना गुना करेंगे? फाइव से, तो ये कितना हो जाएगा? जल्दी बताएं कितना हो जाएगा? फिफ्टीन डेज हो जाएगा। ओके, तो साठ यूनिट करना था, साठ यूनिट हो गया, तो आंसर कितना होगा? आंसर होगा सिक्सटी डेज, ठीक है। देखिए अगर आपके पास कोई बुक है तो आप इस टाइप का टाइम एंड वर्क में इस टाइप का क्वेश्चन बेस्ड ऑन अल्टरनेट में क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, क्वेश्चन सॉल्यूशन, इसको हर एक क्वेश्चन को पहले पांच पांच बार रिवीजन करेंगे, रफ कॉपी पे प्रैक्टिस करेंगे, और फिर जाकर के इस टाइप का जो भी क्वेश्चन मिलेगा जिस भी बुक में हो, जिस भी एग्जाम्स का आप तैयारी कर रहे हो, जैसे मान लीजिए रेलवे का ग्रुप डी एग्जाम देना हो, एएलपी देना हो, या बैंक पीओ देना हो, या मान लीजिए सीएचएसएल देना हो, सीएचएसएल सीजीएल देना हो, तो उसका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इस टाइप का सॉल्व करें, सॉल्यूशन हो जाएगा आपसे, ठीक है। तो इस टाइप के लिए इतना ही। अगले टाइप में हम क्वेश्चन बेस्ड ऑन ग्रुप पढ़ेंगे, समूह पर आधारित प्रश्न या क्वेश्चन बेस्ड ऑन इफिशियंसी, क्षमता पर आधारित प्रश्न पढ़ेंगे, ठीक है। वीडियो कैसा लगा आप आ, मुझे कमेंट करके जरूर बताया करें। कमेंट अगर आप करके बताएंगे तो हम हो सके तो और अच्छे से इंप्रूव करेंगे अगर कोई कोई दिक्कत होगा तो, ठीक है। कमेंट करके जरूर बताएं कि वीडियो अच्छा लग रहा है या नहीं लग रहा है, ठीक है। और हाँ, अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो इस वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों को शेयर जरूर करें और बताएं कि यहां रेगुलर इस चैनल पे ICC Campus पे मैथ्स पढ़ाया जा रहा है, तो मैथ्स को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आपको मैथ्स अच्छा लगेगा तो हम कंटिन्यू फिर रीजनिंग भी स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो अगर यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन है, अगर आप में से कोई अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो इस बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर ले, और ये पहले का वीडियो है, अगर देखना चाहे तो देख सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले पार्ट्स के साथ, तब तक के लिए अपना और अपनों का ध्यान रखें। Thank you.